और राहूल भीया एकदम बहुत इस्पीड में बहुत इस्टांदार बहुत इस गजब का टेकनिक लगाए हैं खाने के लिए पानी दिजिए इनको सभी दर्सकों का प्रिंस मदेशिया ब्लॉग इटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है जैसे कि आप देख रहे हैं कि प्रमोध भीया छोले बना रहे हैं यानि आज जो चैलेंज होने वाला है बुलगप्पे का चैलेंज होने वाला है और उसके लिए प्रमोध भीया छोला तयार कर रहे हैं तो प्रमोध भीया कैसे हैं पहले यह बताईए तो आपके पास हम दुबारा आए हैं बुलगप्प के रूप में कौन आते हैं और आज का चैलेंज सुरू करते हैं सवी दर्शकों का प्रिंस मदेशिया ब्लॉग यूटूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है आज गुलगपपा इटिंग चैलेंज होने वाला है कैसे इस चैलेंज को पूरा करना है जान लेते हैं एक अंगाद यादो जी कहां करेने वाले हैं तो आप हमारे चलेंज में भाग लिये हैं आपको एक मिनट में 25 फुल की खाना है और अगर 25 फुल की खाते हैं तो आपको पुरसकार सवरूप 100 रुपे का इनाम दिया जाएगा अगर आप बीच से छोड की जाना चाहते हैं तो आ आप क्यों छोड़के गए ठीक है तो आपके लिए हम टाइमर को चालू करते हैं प्रमद भीया चालू हो जाएए बहुत बढ़ियां बहुत सांदार और टाइमर चालू होते ही अंगर जी एकदम मसीम बन चुके हैं और देखने वाली बात है कि जो टार्गेट दिया गया ह उस टार्गेट को कितना सेकंडर में यह पूरा कर लेते हैं बहुत बढ़ियां बहुत सांदार तो दुकान वाले भीयास में कहूंगा कि आप अपना स्पीड बना कर रखिए बहुत बढ़ियां बहुत सांदार और आज के चैलेंज में 30-25 फुल्की रखा गया है और देख कि आपका अभी सिकंड बहुत है 45 सिर्फ हुआ है बहुत बढ़ियां बहुत शांदार और यह कोई बड़ा टार्गेट नहीं है अगर आप साहल दिखाते हैं तो खा सकते हैं लेकिन आपका समय समाप्ती की तरह और आपका समय समाप्त हुआ है आप हमारे चैलेंज में आए आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे अगले चैलेंजर के रूप में आए है काना में तहां करने वाले हैं तो बिक्की जी है सुन बर्सा से बिना देर किये हम टाइमर को चालू करते हैं चलो हो जाएगे और यह पतल भी खाने वाले थे लेकिन पतल आपको नहीं खाना है नहीं सिर्फ बढ़द करता है पहूँ बभ search कि आप अपने खाने पर सिर्फ फोकस की जी अगहरा का फोकस खाने पर रहेगा तो भी खाने के बहुत भड़ाद मर्था जान्य कि चालीई स्फाने सांत्री कि इंको खाने दीजिये अपने दिमाघ से अपने समस्ता new डीड़ बहुत ही तेजी के साथ हाथ बढ़ा रहे हैं लेकिन इनका मूव में मूव से जब खाली होगा तभी ये दूसरा गुलगप अंदर डाल सकते हैं लेकिन बहुत बढ़ियां खाते रहे हैं क्योंकि आपका समय अपने स्पीड से अपने मंजिल के तरफ जा रहा है आप भी अप और इनका समय होता है समाथ तो हमारे जो अगले चेलेंजर के रूप में आए हैं अब आप में केमरामेंन से काना चाहूंगा थोड़ा घुमा के दिखाए कि इतने लोग इनको प्रतुसाहित कर रहे हैं कि ये भाईया चेलेंज को आज जीत के जाएंगे तो थोड़ा हमारे जो यहां पर दर्सक बंद हुए उनको दिखा देजिए इनको समर्थन के लिए पोड़े दर्सक तेयार है तो क्या नहीं हो रही आपका कहें रहने वाले हैं आपका टाइमर चाल हो गया और इनके लिए टाइमर चाल हो गया देखने वाली बात यह है कि डीक जो पच्चेस बिलकप पर खाने एक मिनट में और खाता है कि नहीं पर वेदी आराम अराम से कहिए आपका अभी समय इस्पाद हुआ है शांतर ही है यहां जो आता है उसको पता चलता है कि चैलेंज कैसे पूरा करना होता है जो बाहर से बहुत कुछ कहा जा सकता है लेकिन जो हिम्मत बहुत बढ़ी है और एक चैलेंजर के रूम में आना यहां बहुत बड़ी बात होती है और भीके भीया खा रहे हैं बिलकप्पे को बहुत ही अराम-अराम से लेकिन इनको यह भी ध्यान रेकना है कि इनको इनको जो समय दिया गया वह अपने रब्तार से अपने मंजिल के सब्सक्राइब जा रहा है तो इनको भी अपना स्पीट बना के रखना होगा और देखते ही देखते इनका समय होता हो समय आप हमारे चैलेंज में आए आपको बहुत बहुत धन्यवाद 25 गोलगप्पे का चैलेंज रखा गया पूरा प्लेट में सजाए लिए हैं और यह अ अवर इस्तार्ट करते हैं चलो जाए और राहुल भीया एक दम बहुत स्पीड में बहुत फिशांदार बहुत गज़ब का टेक्निक लगाये हैं खाने के लिए पानी दूजिये भी इनको बहुत ही शांदार और देखने माली बात है कि जो जो इस्पीड बना के चलने है इतना कम समय यह आधा पलेट बिलकुल सफ़र्चेट कर चुके हैं बहुत बढ़ीया बहुत बहुत शांदार और देखते ही देखते ही इनका 25 सेकेंड हो चुका है और आपको अराब अराम से बिल्कुल आराम से दम धहरे के साथ बहुत बढ़ियां बहुत सांदार और चलेंग में भाग लेना इतना आसानी होता और हिम्मद दिखा रहा है यह सबसे बड़ी बात है तो राहूर भीया देखने वाली बात है कि और आपका 44 सिकेंड का समय हो चुका है तो देखने वाली बाते हैं आपके मुह में नहीं होना चाहिए मुह में भी एदो खाली होना चाहिए यानि फिनिस अन्वी सांत्री हो और देखते ही देखता आपका समय समाथ अर्ण आप मरे जो चलेंग में भाग लेने आए यह पिछले जो सेलेंज दिया गया था 20 गुलगपपा खाने एक मिनट में उसके बीजेता है तो आज लेकिन पांच गुलगपा बढ़ा दिया गया यानि या एक मिनट में 25 गुलगपा खाना है तो देखने वाली बात है कि आज एक विजेता बनते हैं या चूख जाते हैं तो क्या वाम है बाब हो आपका विशुनुनिसाद कहां करने वाले हो तो विशुनुनिसाद जी हैं बिलवा घाट से यह हमारे एक बार के चैलेंज के विजेता रह चुके हैं और फिर आज भाग लिए हैं तो बिना देर किये हुए इनके लिए हम टाइमर चालू करते हैं चालू हो जाइए भिया बहुत बढ़िया बहुत शांदार और एकदम मसीन बन चुका है लड़का और देखने वाली बात है कि आज का जो चैलेंज रखा गया है एक मिनेट में 25 गुलगपा खाने का उसको कैसे पूरा करता है बहुत बढ़िया बहुत शांदार और ये लड़का एकदम सतावजी एक्सप्रेस के तरह स्पीड बना के चलता है लेकिन आपको पूरा स्पीड बना के चलना है भिया आप आप हम गुलगपा उठाने से पहले आप रख दीजिए इनके प्लेट में ताकि इनको इंतिजार बहुत बढ़ियां बहुत शांदार अभी सिर्फ छती सिकेंड भूँआ है दूस्तों आज जू चैलेंज हुआ बहुत ही खतरनाक चैलेंज था इसमें बड़े बड़े चैलेंजर आये कोई एक फुलकी से चुक गया तो कोई मतलब आधे ही खाके चला गया लेकिन ये हमारा पिछला बीजेता जो थे आज के भी चैलेंज में ये बीजेता बने है और एक मिलेट में 25 गुलकप्पा खाने का जो चैलेंज था उसका ये बीजेता बने है और इसमें 100 रुपे का इनाम रासी रखा गया था लेकिन ये सिर्फ 50 सिकेंड में 25 गुलकप्पे खाए है और ये बहुत बड़ी बात है तो और पचास इनाम के तरप निंगायों दो पेले इनाम के लिए और हमारे दर्सकों को दिखाएे, देख लीजिए इतना स्पीड कैसे बना के खाते हो तुम एक दम सतापदी एक एकस्प्रेस के तरह और ये मतलब इसलिए बंदा इंतिजार कर रहा था कि देखा जाए कि कितने चैलेंजर आते हैं इस चैलेंज को पूरा कर पाते हैं या नहीं इसलिए लास्ट में आए और पचाथ सिकेंड में खाके आज के भीजेता बने हैं दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा वीडियो को लाइक करके पूमेंट में भी जरूर बताएगा वीडियो आपको कैसा लगया